Language Development of the Child, module number 58, Conclusion. Dear student, मुझे इस मॉड्यूल में Language Development की स्टेजेस को कंक्लूड करना है, यानी उनका Conclusion बयान करना है। Stages of language development, all children learn language through same stages. तमाम तलबा एक ही जैसी स्टे, स्टेजेस से गुज़र कर लैंग्वेज सीखते हैं और जब जब वो बात करना शुरू करते हैं या कम्युनिकेट करना शुरू करते हैं तो उससे पहले जो आवाज़ें पैदा करना ये उनकी लैंग्वेज की बुनियाद बनती हैं और वो नॉर्मल नॉर्मल सीक्वेंस की को फॉलो करते हैं इस सिलसिले में। और लेकिन एक बात यह है कि इंडिविजुअल उनमें जो एक्सेप्शंस होती हैं ना, जैसे कहते हैं एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, तो उनकी Language Development में एक्सेप्शंस ज़रूर होती हैं। कोई जल्दी सीख लेता है लैंग्वेज, कोई डिले होता है। इसकी जो लर्न स्टेज वन है उसमें इनिशियल फेज़ है, ये Language Development की इनिशियल फेज़ है। और infants learn to to distinguish produce sounds, बच्चे आवाज़ों में फ़र्क करना शुरू करते हैं, उनको आवाज़ें पैदा करना शुरू करते हैं। और यही जैसे उनकी ये इब्तदाई बैबलिंग, पहले क्राई करते हैं, फिर बैबलिंग एंड वोकल प्ले, यानी उनके जो वोकल्स हैं, आवाज़ें निकालने गले से मुख्तलिफ गूँ गूँ या इस तरह की आवाज़ें वो निकालते हैं। ये एक्चुअली फाउंडेशन बनती हैं फोनेमिक स्टेज से, यानी फोनियम्स की अवेयरनेस की ये उनकी बुनियादी स्टेज है और वो उनकी स्पीच प्रोडक्शन यहाँ से शुरू होती है। और ये जो infants expose to various linguistic sounds, उनको मुख्तलिफ लिंग्विस्टिक साउंड से उनका सामना होता है अपने इन्वायरमेंट में और वो अपनी अंडरस्टैंडिंग, इन्हीं आवाज़ों की अंडरस्टैंडिंग वो डेवलप करते हैं। तो ये देखें आपके सामने तस्वीर में स्टेजेस हैं, crying, cooing, babbling, one word stage, two word stage, और इससे ऑनवर्ड जो सेंटेंसेस और ग्रामेटिकल रूल्स भी वो सीखते हैं। स्टेज वन में डिफ्रेंशिएट बिटवीन साउंड्स, वो ability to differentiate sounds and then produce sounds, और वो एक्यूरेटली साउंड्स को प्रोड्यूस करना शुरू करते हैं और makes the basis for language acquisition. ये उनकी लैंग्वेज एक्विजिशन की स्टेज यानी फाउंडेशन बनती हैं और उनकी जो वोकेबलरी है वो डेवलप होती है क्योंकि वो फोनीम्स को मिलाकर, आवाज़ों को मिलाकर वर्ड्स बनाना शुरू करते हैं। और ये यानी मुख्तलिफ फोनीम्स जो हैं, ये सिलेबल्स भी इनको दूसरे अल्फाज में कहते हैं, उनको जोड़कर ये अपने अल्फाज बनाते हैं। और पहले वो अल्फाज को अंडरस्टैंड करना शुरू करते हैं और फिर बोलना शुरू करते हैं। और मतलब वो क्या होता है कि मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स, एक्शंस और इन चीज़ों को, कॉन्सेप्ट्स को वो मुख्तलिफ नाम देते हैं, इसकी बुनियाद पे वो बोलते हैं।
स्टेज टू में है लर्निंग वर्ड्स है, they expand their vocabulary through exposure to spoken written language. तो वो स्पोकन लैंग्वेज से वो उनकी वोकेबलरी जो है उससे वो एक्सपोज होती है, बढ़ती है, वो उनका सामना होता है। और children learn words through repetition and interaction. तो इंटरेक्शन वो अपने एनवायरनमेंट में अपने केयर गिवर्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं और उनसे वर्ड्स सीखते हैं, सुनते हैं और रेपिटेशन से वो अल्फाज सीखते हैं। तो वो पहले रिकग्नाइज करते हैं अल्फाज को, फिर skills and begin to link with the words with meanings, तो वर्ड्स को मीनिंग्स के साथ लिंक करते हैं। और ये बहुत क्रूशल स्टेज है जो है वर्ड बिल्डिंग बिल्डिंग की, और ये सॉलिड फाउंडेशन बुनियाद बनाती है उनकी Language Development की, जो बाद में जिसमें से वो पहुंचते हैं उसमें, और बेसिक लिंग्विस्टिक कॉन्सेप्ट्स वो सीखते हैं। तो ये आपके पास जो आपकी एक तस्वीर भी नज़र आ रही है, कम्युनिकेशन माइल स्टोन्स हैं, बारह मंथ तक बच्चों के ये दिए गए हैं। पहले थ्री मंथ्स में वो क्राई करते हैं, फिर फोर टू सिक्स मंथ में आगे बैबलिंग शुरू हो जाती है, फिर उससे आगे मज़ीद उसके जो आवाज़ें वो निकालते हैं, वर्ड्स की बुनियाद बनती है, साउंड्स ही हैं, और फिर एक साल के बाद की उम्र तक जाके वो उनकी आवाज़ें वो वर्ड्स को प्रोड्यूस करना स्टार्ट करते हैं। स्टेज थ्री में लर्निंग सेंटेंसेस है। जब वो वन वर्ड और टू वर्ड सेंटेंसेस बोल लेते हैं, यानी उनको डेवलप करते हैं सेंटेंसेस और ग्रामेटिकल रूल्स सीखते हैं। और children combine words to make simple complex sentences, जो मैंने जैसे बताया one word two word stage, इसे टेलीग्राफिक स्टेज भी कहते हैं। तो उसमें क्या है कि वो दो दो अल्फाज को मिलाकर वो सेंटेंसेस बनाते हैं, और फिर उसके बाद जो अगली स्टेज है इसमें वो मज़ीद जो है थ्री वर्ड स्टेज है, आगे मज़ीद इसके जो वो और ग्रामर्स की मदद से वो अपने सेंटेंसेस बनाते हैं और अपने कॉन्सेप्ट्स और आइडिया को कन्वे करते हैं, और इस तरह वो लैंग्वेज स्किल्स उनके मेच्योर होते हैं। लर्निंग सेंटेंसेस मज़ीद मैंने जैसे बताया कि वो जब वर्ड्स मिलाकर सेंटेंसेस बनाना शुरू करते हैं तो उनमें वर्ड्स की सेंटेंसेस की फ्लुएंसी पैदा होती है, वो एक्यूरेटली वर्ड्स को बोलते हैं और अपने फ़िक्रों को, अपने मफ़हूम को वो ज़्यादा एक्यूरेटली वो अदा करते हैं। और एजुकेटर्स के लिए इसमें क्या इम्प्लीकेशंस हैं, वो कैसे उनको इस्तेमाल कर सकते हैं कि वो क्या करें, उनको लैंग्वेज रिच इन्वायरमेंट फ़राहम करें बच्चों को, और मीनिंगफुल इंटरेक्शन उनके साथ मीनिंगफुल इंटरेक्शन करें, उनको मुख्तलिफ वर्ड्स सिखाएं, वर्ड्स से सेंटेंसेस सिखाएं और इस तरह उनको मफ़हूम उनका बयान करें और उनकी वोकेबलरी को प्रमोट करें और सेंटेंस डेवलपमेंट करें उनकी, और मॉडलिंग एंड फीडबैक उनके सामने मॉडलिंग करें, यानी उनको इमिटेट करके उनको बताएं और उनको फीडबैक दें। और इंडिविजुअलाइज्ड सपोर्ट, अगर कुछ बच्चों में प्रॉब्लम हो तो उनको इंडिविजुअलाइज सपोर्ट फ़राहम करें। तो ये थी Language Development की जो स्टेजेस है जिनका मैंने आपके सामने कंक्लूड किया।